हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ अस्ताम अलेकुम तिंग टैंक मैं आपको खुशाम देद कहते हुए बहुत बेयाबरू होकर कुचे सियासत से हम निकले अब हम इसी मामले पर बात करने जा रहे हैं सवाल आपके सामने कि क्या मुस्लिम लीग नून को मुश्किलात का सही इद्राक है नवश्ते दिवार मुस्लिम लीग नून पढ़ रही है या नहीं अपनी राय का इजहार कीजिए मैं सबसे तजर्बकार सियासिदान होने चाहिए उन्हें कुछ समझ ही नहीं है कि पावर स्ट्रक्चर पाकिस्तान का क्या है यहां पे रूल्स ऑफ दे गेम क्या है इन्हें कुछ मेरा ख्याल है कोई पैनमा पेपर्स का वो असेस्मेंट नहीं कर सके अपने ही सदर साब से जाके कुछ मश्वरा कर लिया होता और उन से कुछ आगाही और समझने की कोशिश वहां की होती जो तकारीर फर्माते रहे कौमी असेंबली में ना सिर ना पैर खानदान के इफराद जो हैं कहानिया सब की मुख्तलिफ किसी आम से वकील से बैठके कोई और अपने इनके अच्छे बले सियाने लोग खानदान में हैं उन से पूछ के कोई एक आत कहानी तरतीब दे देते कि भाई सब ने जब पूछा जाए तो सुप्रीम कोट में टीवी के सामने आपने ये कहना है अलहमदोलिल्लाः अलहमदोलिल्लाः क्याके वो पता नहीं क्या क्या अफसाने वो घरते रहे। फिर जब वो नायली होगी तो उसके बाद पिर अवामी अडालत में जाएंगे जी अवामी अडालत भाई आप यहां कोई ट्रोट्सकी हैं, कोई आप यहां पे चेक गवेरा हैं, कि अवाम की ताकत से आप सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस वगेरा और सुप्रीम मरूब होने के बजाए, इतवार के रोज वो खादमियाला को बुला लिया, उससे का आगे बई चलें दौरा करें हस्पतालों का, खा अवामी अदालत अवामी, वो कोई बीच में इनके कैई लोग हम लोहे के चने हैं, हमें ऐसे, वो नहीं चबाए, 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 उससे का आगे जा चुके हैं, अब जो है, इनको देखिए बात सुने, अब वो मैं कहना नहीं चाहता, कि वो जो सौव प्याज और सौव पता नहीं क्या चीज जो होती है, तो आप कहेंगे, ओ जी कोई नमा महावरा का डोना है तो पुराणा महावरा है, यहीर आ रहा है, अब वो जो शेर है, महावरा तो पुराने होते हैं, जल भी चुके परवाने की बात करने हैं, आब यह जो मनजूर नजर अब यह जो है, अब यह जो है, अब यह नून ली क्या कर रही है, आज की हेडलाइन्स आप देखें, शभाज शरीफ की वो जो है क्यादत पार्टी पे क्यादत हो, और भाई उसके उपर एक तलवार नहीं कुछ साड़े साथ तलवारें लटक रही हैं, हुदैबिया केस के बारे में भी शायद पेटिशन त्यार हुआ है, वो जा रहा है, यह आशियाना हाउजिंग स्कीम वो यह काफी है, खादमे आला की सेथ के लिए, तो आपकी बात से तो लगता है कि उनको इद्राक नहीं है, मुस्लिम लीग नून को, जो आप कह रहे हैं, अगर मेरी बातों हरुं से आप समझ रहे हैं, को उनको बहुत समझ है, तो आप पर प्रौप किया जाईगा, तो आपके पही है, नहीं मेरी यह स्वाल हुस्ड में हरुंसः उक्शन में बेनामी के साथ जाएंगे अमीदवार, यह कैसे होगा पिर सैनेट में क्या हिसा हो किताब बनेगा, चल आप जिसे बड़े नामों के साथ बैखी हूं में, सहाफ़त के पिलर्स के साथ, वही रोना पीट रहा है, मैं तो आज आपके आप लोगों को तजवीज दी, कि सामने वाला वहाल खाली है, उदर जागे ड्रामा ही करें, कोई कहानी कोई लिखें, याज साथ, ये क्या रोज वही बाद, वही नौाजरी, वही शबाजरी, वही इमरान गां, वही रोना पीटरा, वही लजामतराशिया, बात कहीं आगे बढ़ती नहीं है, कोई पकारो के कुमर होने आई है, फलक को काफला सुब शाम ठहराए, बात ये है, मेरी तो मैं ते चुके थोड़ा सा मलतजी हैं, पैदाशी मलतजी हैं, तो उनकी बात मान ली जाए, कि भाई ये तो क्या है, इसमें क्या है, फड़ा तुड़ा बाबर कर सकते हैं, लेकिन होता ये है, इस जंग में, कि जब कोई, कि तमाम लिहास तर्क कर दी जाते हैं, आहमक तरीन आदमी वो होता है, जो को, निकसन ने, कि अपने मुखालफे इन पर दरबादे कभी बंद न करना, साभी हमेशे कहते हैं, बिली के लिए भी सारे दरबादे बंद करता हैं, आँखें नुच्टी है, अदलिया की तजलील, देखा इमरान खां, और ये एक दूसरे को गलियें बकते हैं, तो एक कि अध्यादे मैं सीडी मुतरतों के सोच रहा था, मैं तो बैटा के बेक कालम लेख रहा था, परोग्राम की तो आए तारीक ही नहीं, तो सोच रहा था, विशेर मुझे याद आया, तोटे हुए पर देखके रो देता हूं, अन्जाम सफर देखके रो देता हूं, रोता वो खुदा के बंदे इनसान को पैदा किया अल्ला ने आजमाईश के लिए इस रुए जमीन पे प्यम्बरों समेट अलिया समेट, बादशाओं समेट कभी कोई शख्स नहीं आया जो आजमाईश में से नह गुजराओ कौन आदमी ठीक है? जफरमंद है, खुदा की बारगाह में और तारीख और इनसानों की बारगाह में जो परिशानी में, तकलीफ में, मुसीवत में दलील तो दे, अपने हक पे इसरार तो करे मगर रोए नहीं तरस का जजबा ये लीडर है के बिकारी है में तो इस प्रग्राम को बड़ा संजीदा समझ के आता हूँ समझता हूँ कि हमें संजीदा बात ही आज जी तँ कोई नहीं जो संजीदा बात ही लेकिं बात ये कि इसके कोई न Songly College के लिए बगछ बड़े चेलिजिजिज्यां 200 Force का है इनोंने कि इसे इसमाईश की सूर्ट रहाल का मरदानावार मकाबला किया जाता है और मेरा खेल है कि अच्छा है या बुरा है गलत है या सही है और खेल है वो खड़े हैं और बाद जाए कि हमने गुदिश्टा प्रोग्राम में आपको याद होगा कि आखरी दिन हमारी सब की यही असेश्मेंट थी जो फैसला आया है कि वो फैसला यही मतवक्त हो था कि उन्हें जब 28 जुलाई को प्राइमिस्टर शिप से इटाया गया और फिर वो बाहर निकले और उन्हें अपना केस पेश करने की कोशिश की यकीनन एक नई सूरतियाल तारी हुई थी सियासी और अवामी महास पे और यही फैसला मतवक्त हो था जो आ गया है अब बात यह कि क्या वो सियासी महास से भी पीछे चले जाएंगे मैं नहीं समझता है इसलिए कि आपकी अपनी सियासी तारीखी समर्गी गवाए कि यहां तो दो लीडर जलावतन थे बेनजीर भुटो सहबा और खुद नवाज शरीफ साहब बाहर से वो अपनी पार्टी चला रहे थे और अब भी तेखें शहबाज शरीफ साहब की खबर रात मैंने जब ब्रेक की तो मुझे कई लोगों के डेली फून आये कि इसमें नवाज शरीफ साहब का रोल किया होगा इससे पहले भी शरीफ साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर रहे हैं और आप भी खुद इंडिया के अंदर देख लें कि मनमोहन ने प्राइमिस्टर थे सोनिया गादी लेकिन सिच्वेशन में तो फर्क पड़ेगा ना बयानिया कुछ और है शरीफ साहब का नवाज शरीफ साहब को को आने वाले दिनों के अंदर पता चल जाएगा किसी शक्स को इस तरह के फैस्टों के से उसका सियासी रोल खत्म नहीं हो सकता मैं तो वो बात करूँगा means के जो मैं समयता हूं के जमίνी ह Kathyya कि आज भी पाकिस्टान मुस्लिम लिग नून का worker जो है या voter आप ठीक है शळ्बाषिप साहब भी पाकिस्टान मुस्लिम लिग नूनके सहधर बन जाएंगे लेकिन वियानिया जो ही चुलेगा था या सबसे दारी नजर आ रहा था जो चीज नजर आ रही है मैं आपको वो बता रहा हूँ कि उनका मुकाबला बतारों के साथ है देगे नवाज शरीफ साहब तीन दफ़ा प्रैम मिनिस्टर हैं चीफ मिनिस्टर हैं इसके वो और जो उनकी इमिजेट टीम है यो उनके इर्दगेट ड्रम बीटर्स है पाकिस्तानाink की सियासत की डाइनिमिक्स को सही मानों में समझते हैं इसमें भे मजलूमीत एक डिनुरा पीटना शुरू किया है और जो है उससे जुडिशरी से और कुछ हद तक फौज से एक गेर जुरूरी कनफरिटरेशन पैदा की है उससे उनको हासल कुछ नहीं होगा लॉंग टर्म में नुकसान होगा जहां तक आपने बात की जो है पंजाब के चीफ मिनिस्ट पैसर जो है शहबाद शरीफ सही और की डिल्चस्प बात ये है कि शहबाद शरीफ साहब के बारे में जो बाते आती है वविचर टैन्स में आती है मस harms तर आएगई कि क्यों व्जीर आज़िव होंगे प्ता लगा वजीर आज़ेवा खाकान caused रही होगय क्योंके पार्टी के अंदर इस पे डिसेंशन मौजूद है कि इसमें जो इमेजेट सरकल है ना नवाज शरीफ के इर्दगेर्द जिसको के उनकी बेटी की सपोर्ट भी हासल है वो इस बात के हक में नहीं है फिर आप खाकान अबासी को अंडर इस्टिमेड ना कीजिए वो भी कॉंटेंडर है प्राइम मिनिस्टर शिप के लिए आइंदा के लिए यही वज़ा है कि उन्होंने अब वो पेराया इस्तमाल किया है जो के नवाज शरीफ साहब का है जुड़ी शरीफ के खिलाफ फौज के खिलाफ भी क्योंके वो यह समझते हैं कि अगर फर्ज कीजिए कि नवाज शरीफ साहब बैक ग्राउंड में चले जाते हैं तो जो उनके लॉयलिस्ट है उनको एक सिंबल नजर आए क्योंके शरीफ साहब का बियानिया थोड़ा सा मुक्तलिफ है तो यह अंदरूनी सियासत है मार्च में आके आप देखेगा मुझे जिस शरीफ ने खबर दिया है वो सबसे क्रीब है ने खबर की बार में खबर सही होगी अगर प्राइम मिस्टर के बारे में यह कहते हैं जी कि वो भी प्राइम मिस्टर शिप के कहें लोगी तक है ये बात उन्हें ना वो कैसे बने पार्टी ने नामज़त किया ये हमारी अपस की एक इतर भाइव सकते है वाद ये है फैसे नौाज शिर्फ ने करा है अभी तक तो नौाज शिर्फ साथ कोšों मेरे कहने के वाफजूद किसी ने वाइलेट नहीं किया अभी तक तो नहीं किया, कल को आने वले वक्त के अंदर भी देख लेंगे आकर हमारी खोहिशाद भी तो है भी जाध है आप देखे तो ने जाधा है अगर कोई अजाध रो तो पहरी आगे वो जाधाएं अजाध तो नहीं है वीसे आप mr. आप ने वे पूछा ए से हैं बिसमिला के जाधा जाधा यह जाधाने वे आज़ेंगे बात रहे हैं कि आपको उस कानून में तर्मीम करके उनको पार्टी सदर बनाने से, आप सोच क्या रहे थे, आपको हासल क्या हुआ, सवायर उस्वाई और जिल्लत और मुजीद परिशानी के, अब भी वोई सुरते हाल है कि वो सदर नहीं रहे, असली कमांड पार्टी की अब भी उनके पा आपने की चलें, पार्टी सदारत के लिए आप कर रहे हैं, वो जो खत्मे नबूवत वाला कलॉस था, उसमें जाके आपको ठुड़ा लगाने की कौन सी जरूरत थी, यह आज तक वो बयान नहीं कर सकी, आज मैं आपको बता दू, बता दू, आपने उस पर कभी कोर ही नही करते हैं, यूब खाने तर्वेला डैम बनाया था, उसको किष्टार च्छपा था कि मैंने डैम बनाया दिया, बदले यह पुलिशल तो कोई चीज नहीं नहीं उसके सामने, तर्वेला डैम से आज तक पाकिज़ान को सो बिलियन डालर के आमदन तो होगी ना, अपना खेतो नहीं को है कि अखबारात में नहीं च्छपी अश्तिहार, नहीं च्छपी किसी भी चीज़ का नहीं च्छपता था, ये जो कौम का पैसा, कौम को ये बताने पर खर्च करते हैं, जैसे मैं अपने गर में इश्तार लगा लो मैं तुम्हारे लिए गोश्ट ले का आज, ये इन लियां होता है, नीमखंदा hablando का य'sirm का है, हमारा पैसा किस चीज़ पर लग रहा है जी, हमारा पैसा किस चीज़ पर लग रहाै, सुब आखबार उठाते हैं, टीवी देखते हैं, इस्ताह चल रहा है, शबाह शुरीफ नहीं ये कर दिया, और शबाह शुरीफ य पुर्णाय इसलिए था लोग ने वोट दिये थे चीम उन्हीं काम करो और ये हमारे दस करोड़े पर रोज के इस काम पर तुम किस खुशिए पर नहीं पर नहीं है और ये आगे चलती नज़रा रही है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के आज के आज के अलात इस हदारा जाती बोरान के मुतंबल नहीं हो सकते और इस सारी लड़ाई के अंदर आप सिर्फ देखें नुक्सान किस का हो रहा है ना मुस्टबिक नून का हो रहा है ना तहरीक पाकिस्तान मौझूद है कोई भी उस पर चलने के लिए तेहाद नहीं है देखे मैं आपको बात बताओं जहां पारलीमानी नज़ा में हकूमत होता है वहाँ जो अदारे होते हैं उन में वाज़े तक्सीम नहीं होती बलके उसमें अटॉनमी और इंटर डिपेंडनस दोनो आपके हाई कोट ने सिवल सीनियर सिवल सर्वन्ट को सजाएं भी दी है कंटेम्ट आफ कोट के अंदर मेरा खाले है आपको शायद याद हो सर एडवर्ट सनिलसन जो के बिटिश सिवल सर्वन्ट थे चीफ सेक्टरी के ओदे के थे उनको वेस्ट पाकिस्तान हाई कोट था यहां पे उसको सजा मिली है क्यों किया था सर ये कौन सी पारिमान की सौवरेंटी है कोई सौवरेंटी नहीं है आप कहें जी वो जैसे वो पिछले दोर में इन्होंने किया था 45 मिंट में ये आइन तब्दील करने लगे थे और आइन इसलिए करने कि मिया मुहमद नवाज शरीफ इस मुल्क के अमीर अलमुमिन है ये बाकाइदा लिखी हुई आईनी तर्मी ये कौन सी पारिमेंटरी सौवरेंटी है ये कौन सी पारिमेंटरी सौवरेंटी है कि वो इलेक्शन रिफॉर्म बिल जो है वो आप निकाले रातो रात उसमें आप तर्मीम करें कि ये दुबारा सदर बन जाएं और जाते जाते जिसका कोई तल्लुक नहीं है खत्मे नभूवत वाला जो वो इसका कोई रिश्वा वास्ता नहीं उसको ने निकाल के आप करके पर्लिमेंट की बतने कि उतनी मदते फिर एक मैच आप लोगोंगे मौकर देना चाहिए एक तुब्रास कर ले एक अन्यसेशरी क्राइसिसाब पैदा करने में अधर स्यासी तब्दिली की बात होती है तब्दिली आती होगा जोज जो किसके कॉंड़ाइक को पारिमेंट के बात पने बात लेत किसमलगी बात इस मुलक के इ fic सारे हैं ये बड़ा बात करते है बड़े ऊस्कोफ फचे लगते है सुल्मान गनी सावब के एसास होने चाहिए ख्याल करना चाहिए मुलक का नुक सान नी होने चाहिए ओ भै एसास कोई गंदम तो नहीं खेद में उगा लें इस सास कोई फूल तो नहीं है गमले में पैदा कर ले, कोई पडीन है इस सास तो होता है यह नहीं होता है दिल पत्तर हो जाते हैं का पद नहीं कौन से सवाल पूछरी है, मसला यह है, यह शुदरने के नहीं, यह है नए लोगों के घर पर इनको इसकी क्या खबर गम भी किसी की जात थी दिल भी किसी का नाम था देखे एक बेसिक फरक जो लीडर्शिप में है ना जो लीडर्शिप 85 के बाद पाकिस्तान में आई है और एक लीडर्शिप उससे पहले की थी जो 47 से चली है बिसumeली जो फरक है वो ये है कि जो उरिजिनल लीडरशिब पाकिस्तान की है वो ट्रांसीशन से गमला लीडरशिब की बात करे हैं जो बात में खराब हो जाती है जिसके ज हम गमला की बात पुट्र हुआगा बात ये कि वो गमला लीडर्शिप तो आपको हजब कर लेते हैं जो जेनल लीडर्शिप अब उस्ताद की सुनी जाती थी बस आप शागिर्दों की सुना देखिए बात ये चले अवाम की सुन लेते हैं अब बात बड़ा एक दो संटेंस में खतम कर दो मैं लंबी कहानी ने डाली देखिए उस जमाने में जो लीडर्शिप थी वो ग्रेजुएट करती थी लोवर से हाईर सरकल को अब 85 के बाद ये हुआ है को ओवरनाइट लीडर्शिप आई है आप घर में बैटे हुए पता लगा फेडरिल मिनिस्टर इसका मुकाबला इस तरह करें कि जो औरिज जिस तरह की प्रफेसर बात कर रहे ना उस तरह की लिडर्शिप पर हजम करें लिया आप 85 की ने कौन है नो कहा से काई ये पर बहुत और बहुत सी बात जाहरा की जासे है जैनों में बहुत से सवाल मौजूद है सब बोलेंगे बराबर बोलेंगे और बात आहद चीमा की भी करेंगे ब्रेक के बाद लेकिन आवाम को हमने इसमें पाटिसेपेट करने को कहा था दुनिया ने उसके वीवर्स को कि क्या मुस्लिम लीग नून को मुश्किलात का सही इद्राक है आवाम ने अपनी राय का से प्रेक के बाद प्रेड में था जब इसके सेक्रेटरी बनाया गया और इसकी सरप्रस्ती की गई सिबल सेर्वस वो स्टील का धांचा है जिस पर बड़ी अमारते तामीर की जाती है चोटे-चोटे घर तो कच्छी दिवारों से भी बन जाते हैं कायद आजम ने कहा था कि सियासे दान आते जाते रहेंगे जाहर है हकोमते बदलती रहती है आप लोगों ने इस मुल्क को चलाना है पालीशियों का तसलसल सिबसर्वस के जरीए होता है और काम भी तबी मैयारी होता है कि इसलिए कि तजर्वे का कोई बदल नहीं है अब सत कायर है जब इस तरह का वो जो एक वजीर साब कह रहे था है अब नाम कहा लेना कि शहबाज श्रीफ ने डूर्स की एक टीम बनाई है मतलब डूर्स का मतलब जो उनकी विम्स पर चल सके हमारे सामने पाकिसान की फिल्म इंडिस्ट्री तबाह हुई है इसी तरह फार्मूले पर विम्स पर फिल्म साज की विम्स पर फिल्म बनेंगी हमारे सामने न्यूस पर इंडिस्ट्री जवाल का शिकार हुई है तकरीबन थेटर की लेवल पर आगए एक पूरा सफ़ा जो है वो यह उसका छपता है दुनिया में कहीं यह नहीं होता कि सीरियस अख़बारों में शोब इसका पूरा सफ़ा चाप जब बेमानी तस्वीर हैं बेमानी खबरें उसका कोई तालुक की नहीं होता ख़बर हो तो चले एक दूसरी बात वो तो जिस भी फिल्ड किया अब यह जो सिवल सेर्वेंट जाहरा है खौफ ज़दा है का भाई उन्होंने कुछ तो वो है जो बिरादरी के साथ हैं जोनोंने को जुर्म नहीं किया अपने काम ज्यदातर ठीक ही कियोंगे डंक से कियोंगे पैनक तो फैलेगा इसका सबक क्या है हर चीज़ का एक सबक होता है भाई जाप्ते पर चलना चाहिए और जिन लोगे यह ख्याल है ना कि नवाज शरीव एक दफा शुरू हो जा यह कहीं थंता नहीं होता है अच्छा लेकिन आयासभ सिवल सर्विंट्स पर हार डाले में हिकमत क्या पुस्षिदा है और अगर जाप्ते के मताबए काम किया फिर तो खौफ नहीं होना चाहिए अगर आपको रेस करें या बुलाएं जो मर्जी करे फिर यह जो हमारे सामने वो हैट पैनने फिर उंग्लियां करने मैं इत्वाक नहीं करता हरुन साब की तजवीच से के हम वो कॉमेडी थेटर जाएं जो कॉमेडी थेटर बंकारी पंजाब हकूमत की है हम उसका मुकाबला कर ही नहीं सकते हम शुरू दिन से हम फ्लॉप मनजूर नजर इनके अब लडिये के वो फलाने लडिये के इतने बड़ा स्कैंडल शेहर आप से सफा साफ रखा जा नहीं रहा शेहर की सबसेज आप चला नहीं सकते लडिये सिटी एक बन रही है जमीन ए ये जमीन का एक्विजिशन और रेल एस्टेट ये तो इस मुल्क क तबा करतेगा पता नहीं कहां से आई बीच में वो लोई के चैने जो है उसका वो हाउसिंग एस्टेट जो है पैरगान कहते हैं कभी हमारा है उससे तरलग नहीं है मतलब है कि फ्रॉड दर फ्रॉड स्कैंडल दर स्कैंडल ये जो गुड गवननस और स्कैंडल दर स्कैंड पंजाब स्पीड से होते रहे हैं जो जो चीनी भी मतारफ हो गए हैं चीनियों ने बुलिट ट्रेने बनाई हैं पर जिस किसम के काम उन्हों ने यहां पंजाब आके देखे हैं वो उनके लिए भी इनकशफात हैं यह सारी चीज़े निकल यह सिवल सेर्वन्ट्स क्या कहते है कि हम इतजाज करेंगे सेक्रेटरी जाएं डरे हुए हैं उनका तो एक एक उनको मिल जाए कि आप छुटी से नौकरी से फारग होंगे सारा इतजाज जग की तरह बैठ जाएगा यह क्यों कि शबास चरीब खुद इंटरिस्टेड हैं इसको हवा देने में कि यह सिवल पर काम कैसे होंगे यह गवर्मन्ट जो है यह खुद करा रही है यह तसर दिला रही है कि इस पे आहद चीमा तो अभी शुरू है वो क्या कहते हैं टिप अफ ती आइस पर यह तो अभी कहानी पता नहीं कहां से शुरू होगी और बीच में खादमे आला की जो है वो पिछले दो दिन से यह सोच रहा हूं कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो कानून के खिलाफ हुई है या किसी आम आदमी से या किसी सरकारी मुलाजम के खिलाफ जैसे होता है इस तरह कि इन से क्या चीज़ मुखलिफ हुई है और दूसरी जिस इतिजाज की बात हुई है मैंने भी कुछ बेरोक्रेट से राब्ता किया है कोई भी और ने इन बात करने के लिए त्यार नहीं है मैंने का आप बात करें ना किसी असूल की बनाद पर अब बात जे के नैब के एक कुछ कवानीन है बलकर मुझे याद पड़ता है मैंने आज से एक डेट साल पहले चुकर नैब इनके खिलाफ काम कर रही थी मेरे जाती इलम में और एक लिस्ट थी मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब को भी दिखाई थी कि ये एक लिस्ट है जिसमें चुकर टॉप पे आहद खान चीमा का नाम है तो उन्हें ने कहा था कि नहीं ये बड़ा क्रेडिबल आफिसर है बात जे कि जब सियास्तान भी उसी प्रॉसस में जा रहे हैं तो आहद खान चीमें पे इतने ज्यादा टची होने की जरूरत नहीं है और तहकीक जरूर होनी चाहिए देखें बेरे पास अगर कोई 15-20 कराल है या बेरे एसर्ट है तो मुझे उसे जस्टिफाई करना चाहिए मैं नहीं चाहता है कि आप किसी एक अफसर को बनाद बराकर एक कंपेंड लाँच कर देए कुछ और कंपेंड भी लाँच नहीं होगी देखें कंपेंड हमेशा असूल की बनाद पर होती है या किसी इशू की बनाद पर होती है मैंने आज कुछ बेरोक्रेट से राप्ता किया है मैंने उन से पूछा किया आपकी कोई यूनियन है तो आके आप बात करें इस पे उन पर कोई अलिकेशन नहीं है तो वो अपने आपको क्लियर कर लें इससे क्या बात है बात में थाबत हो जाएगा क्यों ठीक है लेकिन अगर हर्ताल पर चले जाते हैं उनके साथी तो क्या रियास्ति मशीनी जैम हो जाएगी देखें बात ये है कि सेवल सर्वेंट माजी में भी इतजाद इस तरह करते हैं कि मेमरेंडम देते हैं और मेमरेंडम इन्होंने दिये हैं ये जो बंद करने की बात है न ये कंफरेंटरेशन जो पी-म-ल-N में और अदारों में चल रही है उसकी ये मुक्तलिफ शकल है ये इस पराने जो डी-म-जी जो है वो अगर चीफ सेक्टरी बुलाता है किसी को तो जाहरा है सारे सेवल सर्वेंट पहुंच जाएंगे लेकिन तमाम के तमाम जो डी-म-जी के लोग है वो इनके साथ इसलिए नहीं है कि हम ये जानते हैं लेने के लिए चाह वो चीफ सेक्टरी हो के इलावा नहीं हो सकती यही वज़ा है कि इन्होंने ये दफ्तर बंद करने की जो बात की है जो के गलत है जो के मेरे निजदीक इनके खिलाफ डिसिप्लिनरी एक्शन बढ़ा है इन सब को चाहे इंक्लूडिंग चीफ सेक्टरी की आप घर चले जाए लेकिन शहबाज इलिगेशन शहबाज शरीफ साब को मिला है और ने का जी आप ने इनको फ्रोटेक्ट नी किया ये नी किया वो नी किया अगर शहबाज शरीफ साब चाहे तो ये एक मिनुट में सीधे हो सकते हैं क्योंके इन्हीं के परवर्दा ये लोग और देखे बाद देखे वज़ा ये है कि कुछ लोगों को जब आपने लोर लेवल पे हैं ग्रेड अटारा में हैं जब आप सीनियर पोडिशन देते हैं तो बहुत से लोगों का हक मानते हैं तो लहाज़ा डीम जी के अंदर जो पराना डीम जी है उसके अंदर जहां एक तरफ इनकी खुशनूदी वाले ल मुझे ये बताएं ना हकुमत वारे किस कानूनी तकाज़ की आप बात कर रहे हैं आपको ये पता है कि जो नैब है ये लोगों को बाजार में घुमते वो उठा लेता है बंदा एक बाजार में शौपिंग कर रहा है और वो टार्गेट है इसको पकड़ना है नैब के लोग डाल रही है बारा सुर्तहर वाज़े हो जएगी देखना ये है कि नैब आब इस सिस्टेम ने क्या कारवाई करती है ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो बात करते हैं एक बहुत आहम मामले की बोच लिस्ट में पाकिसान का नाम कितनी हकीकत कितना फसाना ब्रेक बाद विल्कम बैक टो दो शो पैरिस में FATF के शलास का आज आखरी दिन है पुफिससा बित्तलात आ रही है कि पाकिसान का नाम ग्रेल इसमें शामल कर लिया गया है और कहीं तरदीद की जा रही है देखिए अभी तक कोई confirmed news नहीं है ये ये news जो है जायतर लीक हुई है इंडिया की तरफ से कि जी नाम शामल हो गया अचा आप उसके साथ ये भी कहा कि जी वो तीन महीने के बाद effective होगा जो first news आई थी जब जिस दिन पहले दिन ये सिलसला शुरू हुआ था तो उस दिन ये news और लेबल बी लगएगा तो एक दर्मयाना रास्ता उन्हें एडॉप्ट किया है ठीक है लेकिन ये तस्दीक नहीं की जा सके हारून साथ ये चीन और साथी और पाकिस्तान के खिलाफ वोट क्या जायर करता है मुझे तो ये मालव हुए निया मैं दो सफर से आया हूँ भई जास से उतर के दफ्तर आ रहा हूँ रास्ते में गुंशनम गया लाद मैं दो इस पर तफ्सर नहीं करें आईासाब आप कह दीजिए इस मामले में आप क्या समझता है जो अफ़ वह हैं गर्दिश में ती उन चीजे हैं उसके बारे में हमें गौष करना चाहिए कि ऐसी सूरत रहाल पैदा ही ना हो और हमारी सफारतकारी थोड़ी मश्बूत हो और यहां पे जो हमें एक्दामाद करने हैं वो करें बजाए इसके कि हम वो दुनिया बहर के तरले करते रहें कभी यहां बेज रहें एन पाकिस्तान की जो फाइनाशल पैदामाद कर रहा है अब यह जो रेजलेशन है इकवाम मतिदा की 1267 उसमें कुछ अग्दामाद की हैं पहले अमरीका पाकिस्तान पे असर अंदाज होने की कुछ कर रहा है अबर अमरीका और बितानिया ने इस तरह प्रेशर डालने की कुछ की है आपका सवाल बडा वैलेड है कि जे चिन और साओधी अरब है ने मुखारत को की ये भी सवाल करें के तurकी ने इतनी हमायद क्यों की तरकी भी पाकिस्तान के साथ कड़ा रहा है तेकि जो रजय की रेज़र्वेशन भी है वो भी जो लगाए गए थे वो काटने पाकिस्तान को पढ़े हैं पाकिस्तान की फोर्सिस को पढ़े हैं मैं समझता हूं कि हमें हमारा जो काम है हम अपनी सरजमین को दैशन गर्दी से पाक रहें प्रेशन उन्हें आप पे डालते रहें देखे उसमें चीज ये है कि हमें ये खुद फैसला करना है कि ये जो इंप्रेशन पाकिस्तान के बाहर है कि इसके बावजूद के पाकिस्तान ने टेर्रिजम को कंट्रोल करने के लिए कुर्बानियां दी हम पे ये लेबल लगता रहता है और ये इसलिए भी एहम है कि अभी जो म्यूनिख में जो कांफरेंस हुई है सेक्यूरिटी की जिसमें आर्मी चीफ ने जो बहुत से बातें की है उनमें से एक बात उन्होंने जहाद की डेफिनेशन दी है और उन्होंने कहा है कि जो जहाद कताल है यानि जो वाइलेंट जहाद है वो सिर्फ रियास्त कर सकती है एक बहुत बात अर्शकर नश्यत हूँ यह जो बहुत कनफिजन मजभी लोगों ने पहला हुआ है हमने इसको बड़ा केरफली देखा है देखिए क्या चीज़ डाकॉमेंट टेक है सिर्फ जिसके कोई अखतलाब नहीं वहाद कुरान मजीद अच्छाइस आयात हैं जहाद पे सिर्फ आठ का तर्लुक जन्स है बीश का तर्लुक अपनी इसला से है और बारा शर्ते हैं इसकी दरख नहीं कटा जाएगा फसल नहीं जलाई जाएगी बेगुराँ को तो कुतल को ख़र सवाल जी है अच्छाइस तर्लुक जाएगी अच्छाइस तर्लुक जाएगी